हेलो गाइस, मेरा नाम Ashutosh Jangir और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो आज हम सीखने वाले हैं कि breadboard को हम कैसे इस्तेमाल करते हैं और उसकी वजह से हम सर्किट कैसे बनाते हैं और हम इसका यूज़ क्यों करते हैं। तो सिंपल सा है, जब भी हम कोई सर्किट बनाते हैं और हम उसको अगर कम्प्लीटली बना के इसको सोल्ड कर देंगे और क्या पता वो ख़राब हो जाए, कुछ गारंटी नहीं उस सर्किट की, चले या नहीं चले, राइट। तो पहले क्या करते हैं, उस सर्किट को एक बेसिकली हम इस पर बना के देख लेते हैं। इस सर्किट बोर्ड पे, ये जो breadboard है मेरा, इस पे हम उस सर्किट को बना के देख लेते हैं कि वो सर्किट काम कर रहा है या नहीं कर रहा। अगर वो काम कर रहा है यानी कि हमारा सर्किट ओके है तो हम उसको सोल्ड कर लेते हैं और हमारा सर्किट हम उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आज हम यही सीखेंगे कि इसको हम यूज़ कैसे करते हैं। सो, पहले आपको breadboard के बारे में बता देता हूँ कि breadboard काम कैसे करता है। तो आपको इसमें बहुत सारे होल्स दिख रहे होंगे और हम इसको एलईडी का कनेक्शन करके और भी पिंस कनेक्ट करके इसको चेक करेंगे कैसे काम कर रहा है। तो ये होल्स पे आते हैं, आपको बहुत सारे होल्स दिख रहे होंगे इसके अंदर, राइट। ऊपर भी हैं, बीच में भी हैं। तो जो ऊपर वाले जो होल्स आपको दिख रहे हैं, यहाँ से लेकर मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ, मैंने इसको आपस में कनेक्ट कर रखा है ताकि ये मैं इस पूरी रो का इस्तेमाल कर सकूँ। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो आपको रो दिख रही है, ये जो रो दिख रही है आपको, ये क्या है, हॉरिजॉन्टली कनेक्टेड एक, एक दूसरे के साथ। यानी कि अगर मान लीजिए कि मैं इस स्टार्टिंग वाली रो के अंदर ये नौ वोल्ट का सप्लाई दूँ और इस दूसरी रो में मैं ये ग्राउंड दूँ, दिख रहा है आपको, मैंने ऊपर वाली रो पे क्या किया, बैटरी का नाइन वोल्ट सप्लाई का पॉजिटिव वायर दे दिया और नीचे वाली रो में मैंने ग्राउंड दे दिया। तो इससे क्या हुआ कि मेरी जो पूरी रो है, इस पूरी रो में नौ वोल्ट का सप्लाई आ चुकी है। यानी कि अब मैं इस कोई भी होल से कनेक्शन लेके किसी भी मेरे एलईडी को, किसी पावर, जिसको जिसको भी पावर चाहिए उसको मैं पावर दे सकता हूँ इस नौ वोल्ट की बैटरी से। समझ में आ गया आपको आई थिंक इसका कनेक्शन। और बेसिकली जो ऊपर वाली और नीचे वाली रो है, इनको बोलते हैं पावर रोज। इसमें हमारी बैटरी कनेक्ट होती है। वैसे हम चाहें तो बैटरी यहाँ भी कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन हम मेनली बैटरी यहाँ कनेक्ट कर सकते हैं ताकि हम कहीं से भी पावर ले सकें और कहीं पर भी ग्राउंड कर सकें, ताकि हमारा सर्किट ईजी हो जाए, ठीक है। अब हम सीखेंगे एक एलईडी का कनेक्शन कैसे करते हैं breadboard के ऊपर। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि नीचे वाले होल्स कैसे काम करते हैं। तो जो ऊपर वाले होल्स हैं वो तो हमारे हॉरिजॉन्टली कनेक्टेड होते हैं, लेकिन जो हमारे नीचे वाले रोज हैं वो क्या वर्टिकली कनेक्टेड होते हैं एक दूसरे के साथ। यानी कि ये जो रो, ये जो कॉलम आपको दिख रहा है, ये सीधा जुड़ा हुआ है एक दूसरे के साथ, ये भी सीधा जुड़ा हुआ है, ये भी सीधा जुड़ा हुआ है, ये ऐसे नहीं जुड़ा हुआ, ऊपर वाले हमारे हॉरिजॉन्टली जुड़े हुए हैं, ठीक है। इसको मुझे वर्टिकली जोड़ना है तो क्या करूँगा मैं, अब मैं एक एलईडी का कनेक्शन करने वाला हूँ आप लोगों के लिए। अब मैं इस एलईडी को ऐसे कनेक्ट नहीं कर सकता। अगर मैं इस एलईडी को ऐसे कनेक्ट करूँगा तो जो पिन है मेरी आपस में ही शॉर्ट हो जाएंगी और इसका मैं इस्तेमाल नहीं कर पाऊँगा। इसलिए क्या करूँगा मैं, इस एलईडी को मैं इस तरह कनेक्ट करूँगा ताकि मैं इस एलईडी की इस टर्मिनल के लिए सारे होल्स को इस्तेमाल कर सकूँ। ये जो वर्टिकल होल दिख रहे हैं आपको, ये मैं सारे इस्तेमाल कर सकता हूँ इस एलईडी के लिए, और इस एलईडी, इस पिन के लिए मैं सारे होल्स इस्तेमाल कर सकता हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इस एलईडी को निकालता हूँ और इसका जो पॉजिटिव टर्मिनल है इसको डायरेक्ट मैं लगाता हूँ किसके अंदर, फाइव नौ वोल्ट की वीसीसी के अंदर मैंने लगा दिया। और दूसरा जो मेरा टर्मिनल है वो मैंने इस बीच वाले होल्स यानी वर्टिकल होल्स में लगा दिया। क्यों? क्योंकि मैं इसको डायरेक्ट कनेक्ट नहीं कर सकता। अगर मैं डायरेक्ट नौ वोल्ट की बैटरी से मेरी एलईडी को कनेक्ट करूँगा तो मेरी एलईडी खराब हो जाएगी, राइट। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम एक रेजिस्टेंस का इस्तेमाल करेंगे। तो ये रहा हमारा रेजिस्टेंस जो कि वन किलो ओम का है। तो अब क्या करेंगे हम, जो दूसरा टर्मिनल है उसके एक टर्मिनल से मैं इस रेजिस्टेंस को जोड़ूंगा। इससे क्या होगा कि मेरा ये जो रेजिस्टेंस है और मेरा ये जो टर्मिनल है ये आपस में जुड़ जाएगा। क्योंकि ये वर्टिकली कनेक्टेड हैं तो मैं कोई सा भी होल्स इस्तेमाल कर सकता हूँ उसके लिए। चाहूँ तो मैं ये वाला इस्तेमाल कर लूँ, चाहूँ तो मैं ये वाला इस्तेमाल कर लूँ, चाहूँ तो मैं ये वाला इस्तेमाल कर लूँ। चलो हम ये वाला इस्तेमाल करते हैं और इसको क्या करते हैं, ग्राउंड से कनेक्ट करते हैं। तो ग्राउंड के लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे ऊपर वाले होल में कनेक्ट करना होगा। छोटा पड़ रहा है मेरे तो थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ इसको और मैं इसको ऊपर वाले होल में कनेक्ट कर देता हूँ। तो आ, एक मिनट रुकिए, हो जा, हो गया। सो अब क्या हुआ, ऊपर वाले जो रो थी मेरी उसमें मेरी नाइन वोल्ट की सप्लाई आ रही है। चाहूँ तो मैं इसको यहाँ से भी ले सकता हूँ, एक ही बात है, क्योंकि मैंने आपको बोला इस पूरी रो में नौ वोल्ट की सप्लाई है मेरे पास, ठीक है। तो यहाँ से मैंने नौ वोल्ट की सप्लाई ली, दूसरा टर्मिनल मैंने इस वर्टिकल स्टेप में डाला। इससे क्या हुआ कि मैं रेजिस्टेंस कनेक्ट कर पाया इससे, ठीक है। यानी कि ये जो वर्टिकल रो है इसे मैं रेजिस्टेंस कनेक्ट कर सकता हूँ मेरा, ठीक है। और ये रेजिस्टेंस मेरा किस में गया, ग्राउंड में गया। तो मेरा सर्किट पूरा हो गया और मेरी एलईडी जल गई। आई थिंक आपको समझ में आ चुका होगा ये। और अब हम देखते हैं कि हमारी ये बीच का जो बैरियर है इसका ये क्या काम में आता है। चलो देखते हैं। इसको मैं बाहर निकाल देता हूँ एक बार और मैं आपको इसका बैरियर दिखाता हूँ। तो ये हमारी एक आईसी है, ये कोई सी भी आईसी हो सकती है। मैंने एक आईसी ले ली है यहाँ पर, ठीक है। आप कोई सी भी यूज़ कर सकते हैं अपने अनुसार। और आपको breadboard के बीच में ये कि डिवाइडर मुझे दिख रहा है यहाँ पर, और आपको भी दिख रहा होगा ये डिवाइडर क्यों लगाया गया है। तो देखिए ध्यान से देखिए, इस आईसी को देखिए आप। इस आईसी को मैं डायरेक्ट यहाँ कनेक्शन नहीं कर सकता क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो लाइन है मेरी ये ये वर्टिकली कनेक्टेड है दूसरे के साथ। अगर मैं ऐसे कनेक्ट करूँगा तो मेरे जो दोनों पिन हैं, ये सोलह पिन की आईसी है मेरी, इनकी ये फर्स्ट पिन ये पिन आपस में कनेक्ट हो जाएगी। और इससे क्या होगा, मैं जब सप्लाई दूंगा तो मैं जब मैं सप्लाई दूंगा तो मेरी ये आईसी ख़राब भी हो सकती है और मैं इसको यूज़ भी नहीं कर पाऊँगा पहली बात तो। तो क्या करेंगे हम, इसको यहाँ लगाएंगे, इस बैरियर के बीच में लगाएंगे, इस डिवाइडर के बीच में लगाएंगे। ये बनाई इसलिए है ताकि हम इस आईसी को लगा सकें। तो मैंने आईसी लगा दी। तो इस आईसी के लिए अब मैं इस पूरे वर्टिकल कॉलम को इस्तेमाल कर सकता हूँ। इस रो के लिए, इस पिन के लिए मैं इसको इस्तेमाल कर सकता हूँ, इस पिन के लिए इसको और इस पिन के लिए इसको। समझ में आ गया होगा आपको। और अब हम एक काम करते हैं, एक मल्टीपल सीरीज सर्किट बना के देखते हैं ताकि आपको और अच्छी तरह क्लियर हो जाए कि हम breadboard को किस तरह यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इस आईसी को निकाल लेता हूँ, एक मिनट रुकिए। और इसके लिए क्या करूँगा मैं, ये दो तीन रेजिस्टेंस लूँगा। मैंने ये दो रेजिस्टेंस लिए, ठीक है। आ, इसको मैं इस तरह मोड़ लेता हूँ ताकि मैं इनको इसी तरह यूज़ कर पाऊँ।
ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम, आ, ये मेरी पावर सप्लाई, इसको मैं यहाँ कनेक्ट कर दूंगा ताकि मेरी पूरी रो के अंदर सप्लाई आ जाए। ठीक है, मैं इस पूरी रो को इस्तेमाल कर सकता हूँ। ध्यान से देखिए कि मैंने यहाँ वायर और लगा रखे हैं ये, ठीक है। ये क्यों लगा रखे हैं मैंने, ताकि ये जो पावर सप्लाई है ये इनमें भी आ सके। मैंने इन दोनों पावर पिन को आपस में कनेक्ट कर लिया ताकि मैं एक ही सोर्स इस्तेमाल कर सकूं और यहाँ पर कनेक्ट कर सकूं। आप अपने अनुसार सोर्स को चेंज कर सकते हैं कि मान लो आपको आपने कनेक्शन बनाया जहाँ पर आपको 5 वोल्ट की सप्लाई चाहिए, तो आप इन पिन्स को निकाल लीजिए और इस पर्टिकुलर रो के अंदर 5 वोल्ट की सप्लाई दे दीजिए। आपको 9 वोल्ट की चाहिए तो आप इस पर्टिकुलर रो के अंदर 9 वोल्ट की सप्लाई दे सकते हैं। इनको आप डिवाइड भी कर सकते हैं, इनको आप डिवाइड भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने अपने अनुसार इनको सेट कर रखा है और इस पूरी रो और इस पूरी रो में 9 वोल्ट की सप्लाई जा रही है। अब अब मैं चाहे यहाँ से कनेक्शन लूँ, मेरा यहाँ से कनेक्शन लूँ, मेरे 9 वोल्ट की सप्लाई आएगी। ठीक है, तो आप क्या करते हैं, इस एलईडी को फिर से जलाएंगे और इस बार जलाएंगे हम सीरीज़ के साथ। ठीक है, तो क्या करते हैं, आ, वही फिर से करता हूँ मैं, पॉजिटिव सप्लाई में डायरेक्ट ले लेता हूँ यहाँ से और इस पर रेजिस्टेंस कनेक्ट करता हूँ मैं सीरीज़ के अंदर, ताकि हमारी एलईडी थोड़ी कम ग्लो हो, हम एलईडी की ब्राइटनेस को कम करेंगे अब। ठीक है, तो आप ध्यान से देखिए, मैंने इस वर्टिकल जो मेरा कॉलम है इसके साथ क्या किया, एक रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया सीरीज़ के अंदर। ठीक है, यानी कि अब क्या हुआ, इस एलईडी के इस टर्मिनल से मेरा रेजिस्टेंस कनेक्ट हो गया और इस टर्मिनल से मैं एक और रेजिस्टेंस कनेक्ट करूंगा। ये देखिए, क्योंकि वर्टिकली कनेक्टेड है तो यार मैंने यहाँ से कनेक्शन कर लिया इसका। ठीक है, अब मेरा ये को टर्मिनल बच गया, इसका क्या करें, इसको भी कनेक्ट कर देते हैं। इसको हम डायरेक्ट क्या करेंगे, ग्राउंड से कनेक्ट करेंगे। इसको हम डायरेक्ट ग्राउंड से कनेक्ट करेंगे, तो ये मैंने ग्राउंड में लगाया और ये इस ऊपर वाले वर्टिकल टर्मिनल में लगा दिया। ठीक है, अब आप देख रहे होंगे कि एलईडी ऑन नहीं हो रही है मेरी। तो एलईडी ऑन क्यों नहीं हो रही है मेरी, क्योंकि रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो गई है। रेजिस्टेंस की वैल्यू ज़्यादा हो गई है तो मेरा सारा करंट बंद हो गया है इसके अंदर आना, और इसलिए एलईडी मेरी ऑन नहीं हो रही है। ठीक है, अब आ रही है हमारी कैपेसिटर की। अब हम कैपेसिटर कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, तो कैपेसिटर मैं डायरेक्ट यहाँ थोड़ा साइड में कर लेता हूँ इसके लिए। तो कैपेसिटर में क्या करेंगे हम, हम इसको डायरेक्ट ऐसे कनेक्ट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि आपस में शॉर्ट हो गया तो कोई काम में नहीं आएगा। हमारा कैपेसिटर क्या होगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा और ये कोई काम में नहीं आएगा। कैपेसिटर को हम डायरेक्ट कनेक्शन ऐसे नहीं करेंगे, इसको भी हम एलईडी की तरह कनेक्ट करेंगे जिस पर हमने एलईडी को कनेक्ट किया था, ताकि हम इसके दोनों टर्मिनल्स को यूज़ कर पाएँ, राइट। तो आप चाहें तो इस एलईडी को आ, दिखाता हूँ आपको। मान लीजिए कि मेरी ये एलईडी है, ठीक है, ये एलईडी मैंने ली यहाँ पर और मैंने ये एक रेजिस्टेंस मेरा जो लिया इसको मैंने डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया इसके आ, लग जा बाजू में, ठीक है। और अब मैंने क्या किया, आ, ये मैं एक मेरा कैपेसिटर लिया और इसको मैंने इसके साथ कनेक्ट कर दिया पैरेलल में, और जो कनेक्शन था इस बार मैंने क्या किया, डायरेक्ट लगा दिया, इसके बाजू में लगा दिया डायरेक्ट, क्योंकि थोड़ा छोटे पड़ गए थे वायर मेरे इसलिए। और अब मैं क्या करता हूँ, ये मैंने यहाँ लगा दिया। अब मेरा कैपेसिटर भी कनेक्टेड है इसके साथ, मेरी एलईडी भी कनेक्टेड है, मेरा रेजिस्टेंस भी कनेक्टेड है और मेरी पावर सप्लाई भी कनेक्टेड है। और अब मैं इस वायर को निकालता हूँ, निकल गया, ये डायरेक्ट निकल गया। एक उल्टा करते हैं वापस, कैपेसिटर को उल्टा करते हैं, और एक कैपेसिटर को उल्टा किया मैंने, और अब मैंने सप्लाई लगाई, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, सप्लाई को बाहर निकालता हूँ, तो इस तरह हम कैपेसिटर को भी कनेक्ट कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो please like the video, subscribe the channel, और बस आने वाली वीडियो ऐसे देखते रहिए। Thank you so much.